जो swati maliwal जी द्वारा दर्ज कराई गई एफआईआर मीडिया के माध्यम से सामने आई है, उसे पढ़कर रूह कांप जाती है कि आज arvind kejriwal जी का शीश महल शोषण महल बन चुका है और जैसे द्रौपदी जी का चीरहरण हुआ था, ये आधुनिक काल का द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था, क्योंकि केवल swati maliwal जी को पीटा नहीं गया, उनको सात आठ बार थप्पड़ मारना, उनके ऊपर लाते घूसे बरसाना, केवल ये नहीं बल्कि उनके टी शर्ट को, उनके कपड़ों को उतारने की कोशिश और जिस प्रकार से वो पीरियड पे थी उसके बावजूद भी उनके साथ जो किया गया वो आउटरेजिंग ऑफ मॉडेस्टी था, केवल असॉल्ट नहीं था। मतलब कि एक मुख्यमंत्री की जानकारी में, मुख्यमंत्री की रजामंदी से, मुख्यमंत्री के सामने अगर एक महिला के साथ हाथापाई, पिटाई और उनके इज्जत और आबरू पर इतना बड़ा खतरा पैदा किया जाता है तो केजरीवाल जी स्वयं इसके लिए जिम्मेदार हैं और केजरीवाल जी आज आपको इस्तीफ़ा देना चाहिए। इसीलिए जब चार दिन हो चुके हैं तो आप देख सकते हैं कि बिभव कुमार पर कार्रवाई करना दूर, एफआईआर दर्ज करवाना तो दूर की बात, उल्टा उसको संरक्षण मुख्यमंत्री दे रहे हैं। जो भी swati maliwal के पक्ष से बोल रहे हैं उनको पार्टी से निकाला जा रहा है। swati maliwal पर ऐसा प्रेशर और दबाव डाला जा रहा है कि वो मुंह ना खोल पाए, ये नवीन जैन ने भी बताया। और आज पूरी की पूरी इंडी अलायंस जो महिलाओं के विषय पर अक्सर बोलती है, प्रियंका कक्कड़, प्रियंका गांधी, उसके अलावा सुप्रिया श्रीनेत, बाकी प्रियंका चतुर्वेदी जैसी नेताएं, ये सारे लोग इंटरनल मैटर कहकर इस मामले को रफा दफा कर रहे हैं। अखिलेश जी ने तो ये कह दिया कि ये बड़ी घटना नहीं थी, ये छोटी घटना है। एक महिला के साथ मुख्यमंत्री आवास में ही होना ये छोटी घटना है। अब सोचिए कि आम आदमी पार्टी बिभव कुमार, सोमनाथ भारती जैसे नेताओं के साथ है, केजरीवाल जी जैसे नेताओं के साथ है और इंडी अलायंस ऐसे नेताओं के साथ खड़ी है। इसीलिए आज arvind kejriwal का इस्तीफा तो होना चाहिए, परंतु प्रियंका वाड्रा जी को, प्रियंका चतुर्वेदी और बाकी नेताओं को पूछना चाहिए कि ये एफआईआर पढ़ने के बाद अब भी क्या वो arvind kejriwal का इस्तीफा नहीं मांगेंगे।